शहर के गड्डी गोदाम परिसर में बारिश का पानी जमा होने से परिसर के नागरिकों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। परिसर में पानी जमा होने से नागरिकों के स्वास्थ्य को भी धोखा निर्माण हो सकता है। जमा पानी में डेंगू के मच्छर पनपने से डेंगू का खतरा भी परिसर में बढ़ा है। मनपा प्रशासन द्वारा उचित कदम उठाने की मांग परिसर के नागरिकों द्वारा की गई है। गड्डी गोदाम परिसर में इन दिनों बारिश का पानी भरने से परिसर के नागरिक त्रस्त हो चुके हैं। जमा पानी में मच्छर पनपने से डेंगू के खतरे को भी नकारा नहीं जा सकता। शहर में डेंगू बीमारी के मरीज बड़ी मात्रा में है। ऐसे में परिसर में पानी जमा होने से परिसर के नागरिक कई समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। यही नहीं, मनपा द्वारा परिसर में फॉगिंग भी नहीं की गई।
मेरा रहना गड्डी गोदाम में ही है। यहाँ पर अपने सभी परिचित कार्यकर्ता रहते हैं। इनका मेरे को बताना था कि ऐसा ऐसा समस्या है यहाँ की, जिसके कारण यहाँ पर डेंगू के कई सारे मरीज भी हुए हैं। तो ये समस्या इनकी काफ़ी साल से है। यहाँ पर बारिश में तो होती है परेशानी, लेकिन साथ में जो बारिश का समय जाने के बाद में भी यहाँ पर परेशानी होती है, क्योंकि गड्डी गोदाम में जैसे कि कैफ़े जोन जो लिंक रोड है वो भी पूरा अस्त व्यस्त है, वहाँ पर पूरा रोड भी खुदा हुआ है और साथ में बारिश के साथ समय वहाँ पर बहुत पानी भरता है। और साथ में गड्डी गोदाम परिसर में भी सुदर्शन दुर्गा माता मंदिर के पास वहाँ पर भी जो बकरा मंडी की जो नाली गई है वो पूरी चौक है, जिसके कारण यहाँ पर पूरा पानी भरता है। ये पानी पूरा गड्डी गोदाम थोड़ा डाउन में रहने के कारण ये पूरा ऊपर का पा, पानी पूरा एक जमा जगह जमा होता है और जिसके कारण बड़े बड़े नाले भी है, तो यहाँ के बस्ती के लोगों को समस्या होती है।
मेरे घर के सामने बहुत बड़ा गडर है, वो गडर बार बार भरते रहता है। मैंने उसके बारे में कंप्लेंट डाली एनएमसी में जाके, कोई कार्रवाई नहीं करते। जब अगले साल मैंने डाली थी तो वो आके गटर लाइन का पूरा साफ कराए थे, तो उस सबसे मेरे घर में पानी जमा नहीं होता था। हमारे घर में हमारे को जाने की तकलीफ है, हमारे घर में हमारे बच्चे उधर बीमार ये हो जाते हैं और कहीं बच्चे वहाँ बीमारी भी है, डेंगू के कितने सारे हो गए, पर पानी वो निकालते नहीं और ना वो नगर सेवक वो भुर्रेवार भी आता नहीं, कोई देखता नहीं यहाँ। हमने जाके राजेंद्र गुप्ता को भी बोले, वो भी नहीं आता है देखने को। यहाँ कितने नगर है, चार नगर सेवक है, उसमें से एक भी झाँक के नहीं देखता, कोई आके देखता भी नहीं। और उल्टा बोलता है कि यहाँ कोई मरेगा जब आके हम आएंगे, यहाँ कोई मरने वाला है तो जब हमको आके बताना कि कोई गिर के मर गया है, वो स्लिप होके मर गया वहाँ, तो हम आके देखेंगे।
परिसर की महिला ने अपनी समस्या बताते हुए कहा कि घर के सामने बड़ा गटर है जो बार-बार भरने से काफी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। मनपा में शिकायत दर्ज करने पर भी कार्रवाई नहीं की जा रही। यही नहीं, घर में आने जाने में भी बड़ी दिक्कतें आती है। ऐसा परिसर की महिला मेरी लुरसा सरता सलिया दासर द्वारा बताया गया है। गड्डी गोदाम परिसर में पानी जमा होने से परिसर के नागरिकों को कई समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। शहर में डेंगू बीमारी अपनी चरम सीमा पर है। ऐसे में शहर के परिसर साफ सुथरे रखना नागरिकों के साथ साथ मनपा प्रशासन का भी काम है। नागरिकों की समस्या मनपा प्रशासन कब तक हल करती है, ये तो अब देखने वाली बात है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ क्षितिजा देशमुख, BCN news, nagpur.
Studio.